हाई वेलकम तो माई कार हेलप लाइन आज के सेशन में बात कर रहे हैं अबाट अपकमिंग कार लाउंचिस बाजार में पैसेंजर का मारकेट में एक नकरात्मक्ता का महौल है कार कंपनियों की सेस में गिराबट ताज हो रही है अब चूकि फेस्टिबल सीजन ओ दिपाबली जस्ट थ्री मन्स अवे और इसलिए कार कंपनियों ने कमान संभाल ली और लाउंच करने वाली है सीरीज ओफ कार्स तकरीबन 12 से 13 गाडिया आने वाली हैं मास मारकेट में अदर देंदर लक्षरी कार मनुफक्चर्स वो भी कापी सारी गाड़या लेके आने वाले हैं तो अगर आप प्लाइन कर रहे हैं अपनी नेक्स न्यू कार्या टाइम आप दिपाबली तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपोर्टन है जान लीज्ये कौन-कौन से गाड़या हैं जो तस्तक देने वाली हैं भारती पैसेंजर का मारक में लेक्स ट्री मांज स्टार्ट करते हैं रैनो की ट्राइबर से अगले महीने आने वाली है सेमिन सीटर काड़ी के रूप में रेनो इंडिया अल्ट्रा मॉडिल कॉंसेट लेके आ रहा है साड़े चार से छेलाख रूपिक प्राइजिंग होगी वाल लिटर एंजिन के रूप में रेनो इंडिया ट्राइबर को लॉंच करेगा तो अगर आपकी रिक्वाइमेंट है एंट्री सेग्मेंट में बजट ओरियंटेड का येट विस्ट्राइलिंग लिकिन जिसमें फ्लेक्सिबिलिटी हो पांच अटल्ट्स बैच सके रेयर में थार्ड रो में दो बच्चे बैच सके और सांग जा सके एक साथ तो उस केस में ट्राइबर को आप देख सकते हैं नाबर टू, Hyundai की Grand I10 का निया चेनरेशन आने वाला है येस, Grand I10 का स्विफ्ट से डारक कॉंप्रेशन है Hyundai is almost offering a discount of 1 lakh रुपीज so as to sell Grand I10 now Grand I10 में परिवर्थिंग करेगी जिसमें कार की जो केबिन की स्पेस है परिवर्थिंग में ट्विक्स करके आपको Grand I10 का निया चेनरेशन में लाँच होने वाला है नाबर थरी, Maruti Suzuki येस, Ertiga का एक निया वर्जन लेके आ रहे हैं XL6 के नाम से बेसिकली हम दो, हमारे दो और फर्दर आगे दो, यानि two senior members in the family couple और उनके बच्चों के लिए जगर वो संग family trip पर जाते हैं fully loaded car जाते हैं styling के साथ जाते हैं, तो second row में उनको captain row seats मिलेगी, जो senior members of family को बहुत थी comfortable मिलेगी उसमें independent उनको armrest मिलेगा तो वो गाड़ी मारूती premium Nexa range से बेजेगी और August के महीने में launch करेगी, जो number four car है yes from the house of Tata Motors Tata Motors, Altros को launch करेगा और Altros के बारे में कुछ जीड़ी चीचे वो जान लेजे बेसलिए इसका गुनों Geneva Motor Show में दिखाया था Altros आपको मिलेगी Tata Motors के new age alpha platform पे, which is agile, light flexible, advanced platform, car का body weight है, वो थोड़ा से कम रहेगा लेकिन rigidity में, studdiness में कोई कमें नहीं मिलेगी engine के रूप में इसमें आपको Tigor वाला engine मिलेगा, plus आपको 1200cc का turbo charge petrol engine मिलेगा, जो Tiago Tigor के GTB version में आता है, plus Nexon का diesel engine आने की उमीद है इस गाड़ी के अंदर Tata Motors, Impact 2.0 design language के साथ, अगी styling में tweaks करके consumers को ले के आएगी Ailtros का version, जो अगली गाड़ी होगी, वो होगी Kia Motors सरफ से, yes Kia Motors, Celtas को ले के आएगा, Kia Motors की entry होने वाली है, भारती मार्केट में और Celtas को उन्होंने अल्लेड इन्विर गया था अब Celtas को मैं आपको briefly explain कर दो, Celtas क्या है, साथ Celtas what like Hyundai Creta 2020 next generation has, yes, जो आपको अगले साल Hyundai Creta आने वाली है, वो आपको Kia Motors अभी offer करेगी इस कार में आपको complete LED setup मिलेगा, electric sunroof, features की रूप में बहुत इपैजरीन मिलेगी, safety में, styling में, all four display, tire pressure monitoring system, six year back, electronic stability program, traction control, heads up display, आपको बड़ा over 10 inch का infotainment system में लेगा with Android Auto Apple CarPlay, आपको features की रूप में Kia Motors की Celtas, एक complete आपको एक नया experience देने वाली है, plus Celtas में आपको एक GT performance range के अंदर 1.4 liter का turbo charge petrol engine भी आना वाला है, तो गाडिया तो होगी अगस के मैने की, उसके बाद September, October में क्या, दूसाब, September, October में काफी गाडिया आने वाली है, लेकिन जो गाडियां आएंगी, that would most likely be launching in the month of October, जैसे Maruti Suzuki का Espresso, basically, it's a entry segment crossover का, तकरीबन 4 से 5 लाग के बीच में प्राइसिंग होगी, और Maruti Suzuki सबसे अफोर्ड पर क्रॉसोव का लेगाएगा, जो एल्टो के प्लाटफॉर्म पर बेज होगी, basically, इस गाड़ी में, Maruti Suzuki की गाड़ी की ग्राउंट टिनर्स को वाइट, मनलब ऊची रखेगा, कार के टायर इसको वाइडर रखेगा, टस्किन सिस्टम देगा, स्टाइलिंग में, एक बायर जो, basically, यंग कपल है, who want to experience an entry segment, क्रॉसोव कार, जो निकल चले किसी भी कंडिशन में, तो उनके लिए Maruti Espresso लेके आएगा, और Maruti Suzuki's के साथ सथ Elto के नए जनरेशन को भी लेके आएगा तीवाली तर, हलाकि जो Elto के नए जनरेशन, उसमें सबसे बड़ी खास बात यह है कि Maruti का Heart Tech चैसी platform, जो अभी Eltega में आ रहा है उसी platform के base पे आपको entry segment का Elto भी उपलब्द होगी, one liter के रूप में आपको Elto का engine और इसलिए ब्रेशा में आपको petrol version पिलकुल launch होगा, वो आप चाल लेजे प्लस ब्रेशा के styling में और features में क्योंकि ब्रेशा कमजोर लगती हैं इस SUV THOO venue तो इसलिए ब्रेशा में advanced safety प्लस electric sunroof भी आने की उमीद है before the pavli आपको ब्रेशा का अपने sources से पदा किया है through the dealership sources, Vitara का अभी कोई dealership पे communication नहीं है हलाकि भारत में car देखी गई है पर dealership के पार आपकोई communication नहीं है और इतना मुझे पता लगता है क्योंकि मेरे इंडेस्ट्री में समझ है dealership को भी आड़े लग जाता है तीवाली तक launch नहीं हो रही है 2019 में आपको launch होते भी नहीं दिखाई देगी फिर बात करते हैं साब Hyundai के बारे में तो Hyundai की और भी गाड़े आने वाली है जिसमें premium range Elantra और Tucson का facelift version आएगा Elantra पे Hyundai is almost often discount 2.5 lakh रुपीज और Tucson पे 1.5 lakh का discount offer कर रहा है इन दौनों गाड़ियों पे Hyundai नया facelift version उमीद है बिफोर दिपाब लेके आएगा फिर बात करते हैं automatic cars के बारे में तो automatic cars में Jeep की Compass का automatic version diesel automatic आएगा आप बोल सकते हैं diesel automatic तो अलड़ी आ रहा है in the form of Trilog तो सब Trilog की pricing जादा है Jeep India जान रहा है कि उस segment पे off-roading के जो पायर्स है वो limited set of पायर्स है इसलिए regular version longitude on limited में diesel automatic लेके आएगा Compass का जो launch होगी इन दा मन्त सब्टमबर और इसको देखते भी TADA Motors भी Harrier के automatic version को लेके आएगा Actually Harrier के automatic पे काफी testing चल रही है अब क्योंकि बजार में MG की हेक्टर आगी है और इस पेट्रूल आटमेटिक किया कि Sentus भी पेट्रूल आटमेटिक में आएगी लेकिन जो GP Compass है वो diesel automatic में आएगी तो Harrier आपको diesel automatic में before they probably भी launch होते में दिखाए देगी वो आप चान लेजे TADA Motors की ही दूसरी गाड़ी which is Tiago का facelift version yes Tiago का facelift version भी due है और Tiago के facelift version भी आपको वही same platform मिलेगा जो Altros में मिल रहा है यानि इसमें आपको मिलेगा alpha platform plus impact 2.0 design philosophy के साथ आपको Tiago भी भारतिय मार्केट में launch होगी before the public festival तो यह है वो गाड़िया जो अगले भारतिय पैसेंजर का मार्केट में launch होगी अगर आपकी नजर में से किसी एक model पे है तो तुरंत MyCarAlpine Channel को subscribe कर लेचे, follow करिये ताकि जब भी इन गाड़ियों का टेटेट रिव्यू में post करता हूँ आपके पास notification आ जाए and in the end do not miss to like this video and share this video so that I can reach to further more audience thank you